जेन कॉलेज में LLB की 15 सेमस्टर के विध्यारतियों ने कलेक्टेट पहुंच कर सौपा ग्यापन, सत्र के बीच में फीस बढ़ाई जाने पर जता यापती, प्रबंदन से ठीक जवाम ना मिलने पर कलेक्टर को सौपा ग्यापन अच्छा ग्याइब जाने आफिशी विध्यारतियों ने की बीच लेकाइब, लेकिन उसके विध्यारतियों के विध्यारतियों ने कि ने करना है, मैं LLB 17 की स्टुटेटन हूं मैं SSS JL गुदिशा कालीब लग्यारतियों हमारी फीज बढ़ा दी गई है बीस सतर से इसलिए पहले हमाई फीज कम थी अब हमाई फीज तीन अजर बढ़ा दी गई है हमें फीज कम करवा लिए मेरा ना मंकित शाक्य है मैं फिफ्ट सेमेश्टर का छात्र हूं एससल जैन कॉलेज में आज दिना 19 तारिक को हम कलेक्टर म मौदे के पास आये जिसका विशह है कि जैन कॉलेज में हमारी फीज बढ़ा दी गई है जो कि सालाना 3,000 रुपए बढ़ा दी गई है हमसे पूर में सभी चात्रों से कहा गया था कि आपकी सेमेस्टर की फीज 4850 रुपए रहेगी जो कि सालाना 9700 रुपए है लेकिन अब बीच सत्र में बढ़ा कर 3,000 रुपए की बढ़ोत्री कर दी गई है जिससे कि बच्चों पर 3,000 रुपए का भार पड़ चुका है और अब बढ़ा करके 12,700 रुपए हो चुकी है और साथी साथ बच्चों गुम्रा किया जा रहा है ना ही कोई नोटिस दिया गया ना ही प्रदानाचारिया महदार से पूछा कि यह आदेश किस के तहत पारित हुआ तो उन्होंने कहा कि यह गवर्निंग बॉड़ी का डिसीजन है तो हमने उन्होंने का हमारे पास लिखत में कोई ऐसा आदेश आदी सूचना नहीं है तो हमारा एक मूल सवाल यह है कि इस तरह की मनमानी कैसे हो सकती है जब आपके पास किसी प्रकार की अदिसूचना है किसी प्रकार का आदेश नहीं है बस हमारी कारवाई हम यहीं चाहते हैं कि जो पूर में फीस ली जा रही थी वही ली जाए बाकि कॉलेज को डिसीजन लेना वो नए सत्र से लिया जाए बाकि जो में बच्चे हैं उनके साथ कोई भी छेड़ खानी ना की जाए